वे बोहन पुरा कुंडालिया प्रेशराइस पाइप्लाइन प्रणाली का लोका आरपन करें सिंगल क्लिक के माध्यम से इसको परियोजना के अंतरगत 20-30 हेक्टियर पर स्काडा तकनीक ध्वारा जल का संचालन किया जाता है जिसमें मीलो दूर स्तेत गाउस की हर खेट तक सीदे पाइप से पानी पहुच रहा है माननी विशे शतितिगनो सिलिवेजन की उप्त दोनों परियोशनाओं का स्काडा बटन दबा कर काली पीट, करनवास वन नांदली ग्रामों के खेटों तक जल प्रवाहित करें और हम लाइव देख सकते हैं स्क्रीन के माध्यम से की ताली पीट, करनवास और नांदली ग्रामों के खेट की तस्वीरे हैं ये और इन भागी प्रवाहित काली पीट में हमारे किसानवाई खेट में खड़ें उनको राम राम मेरी आवाज आ रही है तो हाद उढ़ा दो वो भी उढ़ा रहे हैं खेट में भईया बलो भारत माता की पानी आगा भईया देखो नाच रहे हैं नाच रहे हैं एक बार जोर जारता लिए हैं अबने वेधन कारिक्रम की मुख्यातिति और मानिने मुख्य मत्री जी से कि सवा लाग है के जल जीवन मिशन के अंतरगत गोर 섞 पुरा पर योजना के 156 गाओं में जल प्रदाय योजना का शुभारम करें निवेधन हमसे अबने और मानिने मुख्य मyalनि जी से कि कि रिमोट का बचन दबा कर इस परियोशना का भी शुभारम करें और आपको बताना चाहेंगे 156 ग्रामों से महिलाएं ये कलश में जल लेकर आई थी और अभार सरूप माननी मुख्यमंत्री जी को देना चाह रही थी कि डल से जल उनके ग्रामों तक पहुचा और इस परियो जीवन मिसन का पानी गाओं में उनके पहुच रहा है हैंट पम से नहीं अब नल से गाओं में पानी पियेंगे टोटी खोलेंगी तो जर जर पानी आएगा और गुंड़र का गिरा भर जाएगा मानी राजनाच जी उसका भी लोकारपन कर रहे हैं बतन दबा के आएए जोरदार तालियों से इन सभी योजनाओं का स्वागत करें जिसको बेट सरूप देने हमारे बीच कारेक्रम के मुख्य थे ती माने ने केंद्री रक्ष्यामंत्री शीरार जनाच सिंग जी बहुत बहुत धन्यवाद समान नहीं है तिती गनों से निविधन प्रिपया अपना स्थान ले ले और अब और अब हम निविधन करना चाहेंगे हमारे लाड़ने मुख्य मंत्री जी से जिनोंने किसानों के साथ साथ महिलाओं के तकदीर बदलने की ठानी है ऐसे प्रियमुक्य मंतरी जिसे निवेदन उत्वोधन के लिए जोर्दार तालियों के साथ स्वागत करें अपने प्रियमुक्य मंतरी जी का इदर मेरी लाडली बेहनाएं बैठी हैं कैसी हो मेरी बेहनों जड़ा जोर से बोलो बेहनों की आवाजी एक बार बेहनें भी बोलेंगी क्योंकि इदर लाडली बेहनाएं और इदर प्यारे किसान है एक तरफ किसानों का असिरवाद और दूसरी तरफ लाड़ली बेहना इतनी बड़ी संख्या में आई है मैं दोनों हाद जोल कर प्रिणाम करता हूँ अपनी बेहनों को अपने किसान भाईयों को मेरे साथ मुझे कहते हैं गर्व है आज भारत के वो नेता जो प्रधान मंतरी जी के देत्रत्व में भारत की सीमाओं की ना केवल सुरक्षा कर रहे बलकर रक्षा के छेत्र में भारत को एक बहुत बड़ी महा सक्ती जिनके नेत्रत्व में उभरी है हम सब के प्रियनेता, किसानों के भी प्रियनेता, आधनी रक्षामंत्री भारत सरकार, स्रीमान राजनाश सिंग्जी, एक बार मेरी बेहनों और भाईों दोनों हाथ उपर उढ़ा के ताली बजा के, स्वागत कीजे राजनाश सिंग्जी का, बंदन कीजे राजनाश इस अबसर पर यहां मारे साथ उपस्थित आदर्णी किर्शी मंत्री, स्रीमान कमल पतेल जी, आदर्णी सिचाही मंत्री, तुल्सी सिलावट जी, आदर्णी सहकारिता मंत्री, स्रीयरविंद भदोरिया जी, आदर्णी उचे सिच्छा मंत्री, भाई मोहन यादव जी, विध बिदायक नर्सिंगर्ड राजवर्दन सिंग जी, बिदायक सारंगपूर कुमर कोठार जी, बिदायक सुष्णेर विक्रम राना जी, बिदायक राजगर्ड बापु सिंग तबर जी, किसान मोर्चे के अद्दक वाई दरसन चौधरी जी, हमारे भारती जनता पार्टी के आदर्णी जिलाददा जी, ग्यान सिंग जी, राजएन सिंग राजपूर जी, धर्मेन सिंग सिकरवार जी, सुरेंदर जी, पूर बिदायक हमारे आदर्णी रुग्णनदन सर्मा जी, हरी चरन जी, अमर सिंग जी, परताब सिंग जी, मोहन सर तरफार जी, हजारिलाल दांगे जी, मेरी बेहनों, मेरे भाईों और भाण्जे भाण्जे आप सबको एक बार फिर दोनों हाथ जोड़के प्रिणाम करता हूं, नमस्कार करता हूं, मेरे बेहनों और भाईों, आज राजनाथ जी आये हैं, और खाली हाथ नहीं आए, आन्ये ऐसे मार्क दर्सक है जिन से हमने राजनीती का काखागा सीखा है और आज अपने अपनी जगे बैठे रहो और आज उनके उपर गुरुतर दायत को है प्रधान मंत्री नरेंटर मोदी जी एक बैवब साली भारत, गौरब साली भारत, संपन्द भारत, समर्द भारत मुझे कहती है गर्व है कि एक जमाना था जब छोटे-छोटे से देश में टराते थे लेकिन आज भारत के प्रधान मंत्री हैं स्रीमान नरेंदर मोदी जी और रक्षा मंत्री हैं स्रीमान राजनाज सिंगी अगर चीन ने जुर्ड की भारत की तरफ आख उठाने की तो भारत के सेंकों ने चीन के सेंकों की गर्दन तोड़के बाप इस चीन की सीमा में ठैक दिया भारत की सीमा आज सुरक्षित है हमारे ऐसे नेता राजनाज सिंगी का एक बार फिर ताली बजा के स्वागत कीजिए अविनंदन कीजिए और मेरे बेहन और भाई पुरदान मंत्री स्रीमान नरेंदर मोदी जी के नो साल पूरे हुए हैं ये नो साल प्रिगती के हैं विकास के हैं जनकल्यान के हैं मा बहन और बेटा बेटियों की भलाई के हैं इसलिए आज मोदी जी की सरकार के नो साल पूरे होने पर भी दोनों हाद उपर उढ़ा के तालियां बजा के स्वागत कीजिए मोदी जी का अविनंदन कीजिए मोदी जी का लेकिन आज मेरी लाडली बेहना इतनी बड़ी संख्या में आई है मेरी बेहनों लाडली बेहना योजना का पैसा खाते में आया की नहीं अरे सब जोर से बताया आया की नहीं आगया और जिनका रह गयो चिंता मत करना कल साम तक 75 लाग बेहनों के खाते में पैसा आगया था तो बाकी 50 लाग सोचरी की हमारा कब आएगा हमारा कब आएगा अरे चिंता मत करना हम कमलना थोड़िये के कहते मुकर जाए हमने कहा है तो आएगा आज साम तक कल सवेरे तक जो रह गई है सब बेहनों के खाते में पैसा आजाएगा मेरी बेहनों सब बेहनों के खाते में पैसा आएगा ये मुक्तमंत्री लाड़ली बेहना योजना अपने बेहनों की जिंदगी बदलने की कौसों से मेरी बेहनों न जानता हूँ एक जमना था तब जब भारत में मा बहन और बेटी का बहुत सम्मान था लेकिन धीरे धीरे इसकती बदली और बेटी या बहन के साथ दोरा बेवहर होने लगा मेरी बहन या बैठी है कई बार तो ये हुआ के बेटा बेटी दोनों में से अगर बेटा पैदा हुआ तो खुसिया मनाई जाए बधाई गाई जाए के भाईया आया है और बेटी अगर पैदा हो गई तो मा का चेह ही उतर गया जैसे बेटी नहीं हो गई हो आफ़त हो गई हो हमारा संकर भी था मेरी बहनों के बेटी को बोज नहीं रहने देंगे बेटी को भरदान बनाएंगे और इसलिए बनाई लाडली लक्ष्मी योजना आज, लाडली लक्ष्मी बेटियां 55 लाग से जादा है जिनकी पढ़ाई लिखाई की चिंता हम कर दे पहले लाडली लक्ष्मी योजनावनी लेकिन पहले बेटी की साधी भी बोज मानी जाती थी, एक सभा में मैं बोलना था कि बेटी को आने दो, बेटी है तो कल है, तो एक बुढ़ी अम्मा उतके खड़ी हो गई, कि बड़ी बात कर रहा है, बेटी को आने दो, बेटी को आने दो, बेटी आ गई, तो साधी में दहेज के इंतिज तू करवाएगा मेरा मा था ठनका मुझे लगा कि बेटी की साधी बोज नहीं होनी चाहिए और इसे मेरी बहनों हमने बना दी मुख्ध मंत्री कन्या दान योजना बेटी की साधी की चिंता करने के जरुवत नहीं है मामा मुख्ध मंत्रिय भांजियों की साधी धूम धाम से करवाएगा ये योजना बेटी और केवल इतना नहीं हुआ इसके साथ साथ मेरी बहनों हमने ये भी तैटिया भारती जंता पार्टी की सरकार ने ये भी तैटिया के चुनाओ में सरपंच का हो पंच का हो जनपत का हो जिला पंचात का हो पारसत का हो आधी सीटों पे भाईया चुनाओ नहीं लडेंगे बैने ही लडेगी क्योंकि पहले चुनाओ कोन लड़ते थे ? भाईया लड़ते थे कभी निकलने दे दे ते घर से ? रोटी बना चुनाओ कोन लडेंगे ? साव लडेंगे मेडम का करेगी रोटी बनाएगी हमको लगा कि सही अर्थों में अगर बेहनों को आगे बढ़ाना है तो सरपंच बना दो यार जिला पंचा जन पद अद्ध बना दो तो आगे बढ़ जाएगी बताओ सही बात है की नहीं अरे जोर से बोल के बताओ, सही बात है कि नहीं, तो आदी सीटे रिजर्व कर दी बेहनों के लिए, अब देखो कितनी बेहने सरपंच बन गई, जन्पद बन गई, अलग-अलग पदों पर पहुच गई, अब देखो, बेहने चुनाओ जीती, और सरकार चला रही है, पीछे एक साब उनके पीछे पीछे चलते हैं, लोग पूछते ये कौन है, वो लिए सरपंच बती है, दीर है दीर हमारी बेहने आगे बढ़ी, बेहने ये बात और करी हमने, मतब देश में बोभी आपको पताना चाहता हूँ, हमने तय किया, कि मकान, दुकान, जमीन, कौन के नाम खरिते थे घर में, आदमी के नाम, कोई योड़त के नाम खरिता था जा, नहीं खरिते थे, हमने एक तर्कीव लगाई, कि अगर पतनी के नाम पे, बेहन के नाम पे, बेटी के नाम पे, अगर कोई जमीन या मकान खरीदेगा, तो रजस्टी का पैसा केबल एक परसेंट लगेगा और पत्नी के नाम पे कम लगेगा तर्कीव काम कर गई अब कई लोग कहते हैं जमीन तो खरीद रहा हूं लेकिन तूरे नाम पर खरीद रहा हूं पैसा बच जाएंगे तो बहनों के नाम पे जमीने आना भी शुरू हो गई बताओ ठीक या की नहीं किया अरे जोर से मेरी बहनों आप बताओ हजार रुपया की जरुद भी पढ़ जाए वो बहने जो आर्थिक रूप से ज़्यादा सम्रिद नहीं है माय के जाना है और पती देव से कहा सोचा माय के जाने कि अगर माय के जाएंगे तो भाईया के बेटा बेटी पूछेंगे भुवा जी आई तो हो मेरे लिए क्या लाई हो पैसा नहीं तो क्या ले जाएं पती देव से पैसा मांगे तो कही बार बोई गुस्ता हो जाएं कि जब देखो पैसा ही मांगती रहती नहीं है मेरे पास चोटी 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 जरुवत हमारी पूरी नहीं होती थी अरे बेटा बेटी दोड़ के कहीं गोद में आया और का मा आइसक्रीम खिला दे इच्छा है कि बेटा बेटी को आइसक्रीम खिला दूँ लेकिन पैसा नहीं है तो मन मदबूरी में कि ऐसा रोता है मुझे बताओ अगर बेटा बेटी ने आज़े का किताब दिला दे मा कपला दिला दे मा दिलाना चाहती हो तो दिलाना चाहती हो कि नहीं अरे दिलाना चाहती हो कि नहीं लेकिन पैसा नहीं है तो बताओ दिल पे क्या गुजरती है कई बार आखों में आशु आ जाते हैं और सोचते हैं कि क्यास मेरे पास भी पैसा होते है और तब मेरी बेहनों दिमाग में मेरे ये विचार आया कि भाईया तो तू भी है देखो जब मैं बेटियों बेटियों का मामा हुआ तो बेहनों का भाई हुआ की नहीं ऐसे नहीं जोर से बोलो हुआ की नहीं और भाई भी हुआ तो सगा भाई हूँ की सोते लाऊं अरे सगा में एक बार आके राखी बनवाता की नहीं बनवाता है बेहन को लिवा लाता है बेहन के घर जाता है और सो रुपईया देगा पांसो रुपईया देगा कपड़े देगा देता की नहीं देता तो मेरे मन में भी आए बहिया तो तू भी अरे और मुक्कमंद्री बहिया हो गया लेकिन फिर एक बात और आए किसाद में एक बार रुपया दाने से काम चलेगा क्या बताओ मेरी बैणों काम चलेगा क्या अरे जोर से बताओं उदर वाली बेहने भी बताओं नहीं चलेगा और इसलिए तैचिया कि हर महीना बेहनों के खाते में एक हजार रुपया डाले जाएंगे अर इसमें तो जोर से ताली बजाओं बोलो सब खुसो लेकिन एक बात और सुनलो केवल एक हजार नहीं अभी तो शुरू किया है मैंने और बढ़ाना चाहिए कि नहीं जोर से बोलो ना और इसलिए तैचिया है कि जैसे जैसे पईसे का इंतजाम होगा वैसे वैसे एक हजार से बढ़ा के करूँगा साड़े बारा सो रुपईया साड़े बारा सो से बढ़ा के फिर कुछ महीने बाद पंद्रा सो रुपईया और इंतिजाम मैंने कर लिया तो बाद में करूँगा साड़े सत्रा सो रुपईया और इंतिजाम हो गया तो दो हजार रुपया और इंतिजाम हो गया तो साड़े बाइस सो फिर पत्चीस सो इसको बढ़ाकर मेरी बेहनों तीन हजार रुपया तक ले जाओंगा तीन हजार रुपया तक क्योंकि तुम्हारी जिंदिगी बदलना है मुझे आसु नहीं होगे चेरे पर मुस्कुडाहत होगी तुम्हारी भी तो तुम्हारी भी तो आत्मा हैं तुम्हारा भी तो मन हैं तुम्हारे भी तो सपने हैं तुम्हारे भी तो बच्चे हैं तुम्हे भी हसने का धिकार हैं तुम्हे भी मुस्कुडाने का हके तुम्हारे बच जन्ता पार्टी की सरकार का मिसल है और इसले ये मुख्ध मंत्री लाड़नी बहना योजना आई है इस पर लगातार हम काम करेंगे लेकिन आज किसान संबेलन भी है हमारे किसान भाई भी इतनी बड़ी संख्या में आए है मेरे किसान भाईयो वो दिन याद करो राजगर में राजगर जले में दस दस साल यहां मुख्ध मंत्री रहे हैं बोलो कांग्रेस की सरकार ने राजगर जले में कभी सिचाई की बवस्ता की थी क्या जोर से दस दस साल मुख्ध मंत्री रहे और एक इंच जमीन की तुम सिचाई नहीं चरपाए उनने पानी नहीं दिया उनने रो दिद की राजा का जमाना कितने घंटे बिजली आती थी अरे जो और से बोलो दो गंटे तीन तीन गंटे और आज दो गंटे चली जाए तो हाहा कार मचाती बिजली नहीं है मामा क्या गड़बर हो रही है उन्हें ना पानी दिया उन्हें ना बिजली दी उन्हें ना सड़कें दी क्या दिया था कॉंग्रेश की सरकार ने कोई बता दे सबा साल सबा साल उनकी सरकार आई थी और कहते थे कॉंग्रेश के नेता सब किसानों का करजा माप करेंगे ऐसे गिन गिन के कहा था राउल गांदी जी ने दस दिन में सब का करजा माफ एक, दो, ती, चार, पाट, छे, साथ, आज, नो, दस और दस में माफ नहीं हुआ तो ग्यारवे दिन मुख में त्री बदल दूगा है बताओ दस दिन में करजा माफ हुआ क्या बताओ मेरे किसान भाईयों पूज रहा हूँ ये जूटे बादे करने वाले करजा माफ नहीं हुआ बेरोजगारी बत्ता नहीं दिया समू का करजा माफ नहीं किया अरे और तो और पुर्धान मंतरी नरेंडर मोदी जी ने किसान सम्मान निभी देने का फैस्ला किया छे हजार कमल माज जी उसकी सुची तक किसानों की तुमने नहीं बेजी पुर्धान मंतरी का नाम हो जाएगा इसलिए किसानों की सुची तक नहीं बेजी प्रदान मंत्री आवास योजना में आपने मकान बाप्रत लोटा दिये ये मेरी बेहने बैठी है सुनो मेरी बेहनो राजगाल मम मर गए कुआ और हैंड पंप पानी भर भर गए लेकिन प्रदान मंत्री दरेंदर मोदी जी को धन्यवाद दूँगा जल जीवन योज मिसन बनी और अब घर घर पाइपलाइन बिछाके टोटी वाला नन लगाके पीने के पानी का भियान चल रहा मेरी बेहनाओ घर घर टोटी वाला नन लगेगा टोटी खोलोगी तो धर धर पानी आएगा और गुंडोर का घरा भर जाएगा ये भरती जनता पारिडिक सरकार है लेकिन कमलनाजी ने 2019 में उसी ओजना को भी लागू नहीं किया मेरे किसान भाईयो आज मैं कह रहा हूँ सम्मानी राइना सिंगी ने आज लगबग 22 करोड रुपया खाते में डाले क्योंकि मैंने बचन दिया था मैंने कहता किसान भाईयो कर्जा माफी की घुप्ता के कारण जो डिफाइटर हो गए है उनका ब्याज हम भरवाएंगे ताकि सोसाइटी से खाद बीज मिल सके सोसाइटी से अर्विन धजोरिया सेकार्ट का मंतरी बठे सोसाइटी से अब डिफाइटर किसानों का कलंक मिट गया सबको खाद बीज मिला सुरू हो जाए और सुन्ना मेरे किसान भाईयो खाद की साल कोई कभी नहीं रहेगी एडवांस में भरवा के रख लियाए आप चाहो अभी खाद उठा के ले जाओ घर पर बोरी रख लो ताकि बौनी में परेशानी नहीं हो और तीन महीना पहले भी उठा के ले जाओगे तो ब्याज मैं भरवाओंगा भारती जन्ता पार्टी की सरकार भरवाएगी आपको उसका जादा पैसा नहीं लगेगा पानी की दोवस्ता ठाद की बेवस्ता किर्शी मंतरी कमल पटल बैठे मूं कुछ लागों में हो रही है खरीदो कमल पटल मूं की खरीदी भी हम सुरू करेंगे किसान भाईयो आपके हित में कई फैसले हमने किये ये कर्जम आफी की बात करते है 20,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 जनता पार्टी की सरकार लगातार खरी है जिरो परिजैंट की है प्लचा क्रिशा कोम ने दिया? केवल भारती जनता पार्टी की सरकार ने उनने इसको भी ठंदे बस्ते में डालिने का काम किया था सिचाई की जवश्ता है ये वही राजगرج दिले में 45 लाख हैक्तर में सिचाई की दवस्ता कर दी और अब 65 लाख तक ले जाएंगे इजी राज करजले में सुठालिया जैसी योजाँ पर भी काम करेंगे और सुठालिया में किसान मौापजय की बात उठा रहे हैं जरुआत परी तो मौापजया बढ़ाने का काम भी किया जाएगा किसानों के साथ किसी भी कीमत पर अन्याएं नहीं होने दिया जाएगा आज फोतल भी मायोचा का पैसा आया है अपने नरंडर मोदी जी कितने दूर दुर दृष्टा है छोटे छोटे किसान जिनको कर्जा कभी लेने ही नहीं मिलता था उनकी भी तो जिव्यत होती है भाई तो प्रधान मंत्री जी ने तैटिया कि हम तो हर किसान के खाते में छे हजार रुपया हर साल डालेंगे दो-दो हजार की तीन किस्ट मैं चोथी बार मुख मंत्री बना तो मुझे लगा सिवराज अरे तू चोथी बार बना है प्रधान मंत्री जी छे हजार रुपया दे रहें तू भी तो दे दे चार हजार चोथी बार बना है तो मैंने भी तजिया चार हजार रुपया मैं भी डालूँगा तो छे और चार कितने हो गए दस हजार रुपया लेकिन आज एक बात और मैं कह रहा हूँ बेहनों को तो एक हजार मिल गए अब लगता किसान को भी एक हजार रुपया महीं नहीं हो जाएं भाई बोलो होना चाहिए कि नहीं तो सुनो मेरे किसान भाईयो तुर्धान मंत्री जी जी तुर्धान मंत्री जी तहीं रहें अम्मावाबी छे हजार देगा छे और छे मतलब एक हजार रुपया अरे एक हजार रुपया मैना अब देखो भया छोटा किसान परिवार है तो सुरिमती जी के एक हजार स्रीमान के एक हजार साल वर में कित्ते हो गए हरे हिसाब लगाओना चोबीस हजार और सुनो मेरी बेनो घर में अगर दो बहु है तो छोटी को भी दूँगा और बड़ी को भी दूँगा देना चाहिए कि नी देना तो उनके भी चोबीस हजार हो जाएंगे कि नहीं और घर में अगर बूडी सास है तो भी तो सोचेगी मामा बहु का ध्यान रख लिया सास की भी तो सोच तो हमारी ऐसी बूडी माता है जिनको प्रेंसन मिलता है उनका प्रेंसन भी बढ़ा के हजार रुपया करने वाला हूँ देखो मेरी बेहनों पैसा बिस्वास बढ़ाता है बढ़ाता की नहीं बढ़ाता अरे सब बनों बढ़ाता की नहीं जेर में रुपया हो तो हम्मत रहती की नहीं ये धरे तो है और अगर नहीं है तो पैसा बिस्वास भी बढ़ाता है और पैसा इजज़ भी बढ़ाता है अगर पैसा नहीं दे लख हुआ इते या और पैसा है तो सेठ लखी राम जी पदा लिए अभी तक पती देव से पैसा मांगती थे अब जब हजार रुपई आएगा तो सासुमा भी कहेगी और अभी तक तो फती से पैसा मांगती थे कभी उनको वजफ़ पढ़ गी तो क्योंकि मैं जानता हूं बैहन बचा के भी रखेंगी रखेंजी कि नहीं रखेंगी तोड़ा बचा के भी रखेंगी और कभी मोलट काके आ गए तो पूछोगी पपकू के पापा क्या बात है आए बड़े उदास लग रहे हो और वो कहेंगे पैसा नहीं मैं क्या करूँ तो खटके जी निकल के चिंटा काई को करती मैं तो है कि ले जा मेरी बेहनों हालत बदल जाई और मैं इतने कहर हूँ कि भर्धी जंटा पार्टी की सरकार लोग कल्लान काई सरकार हैं लोगों की जिनगी हमने बदलिये बुर्दान मंत्री नरंदर मौदी जी ने बदलिये और इतने मेरे बेहनों और भाईों एक बात और कहे के मैं राईना जी को बलाउंगा मेरी बेहनों एक संकल्प और लेना मेरे साथ हम गरीब नहीं रहेंगे हम गरीब नहीं रहेंगे हमारी आखों में आसु नहीं होंगे हमारे चेहरे पर मुस्कुराट होगी मैं ये चाहता हूँ मेरी बेहनों हमारा संकल्ब है कि हर बेहन लखपती बने मतलब साल में एक लाख रुप्या कमाएं बोलो होना चाहिए की नई अरे जो और सो बता होना चाहिए की नई और ये किया जा सकता है आजीब कामिसन के मात्रम से स्वासाता समुह के मात्रम से कई बेहने बेहतर काम कर रही है और धीरे धीरे दस हजार रुप्या मेना कमाने लगी मैं तुमारे साथ हूँ मेरी बेहनों आजीब कामिसन के मात्रम से हम साथ मिलके काम करेंगे और मैं आपको विस्वास दिलाता हूँ आने वाले पास साल में हर बहन की आमदानी दस हजार रुपया मेना हो जाएगी काम करते हुए दस हजार रुपया मेना हो जाएगी नहीं रहेंगे मजबूर नहीं कियेंगे गरीबी में ये संकल्प लेंगे और इसलिए लाडली बहना परिवार हम बना रहे हैं लाडली बेहना सेना हम बना रहे हैं, गाओं गाओं में लाडली बेहना सेना, छोटे गाओं में ग्यारा बेहना सामिल होंगी, बड़े गाओं में 21 बेहने, हर बाइट में बनेंगी, और इन सब चीजें आजीब का मिसन का काम, लाडली बेहना योजना लागू करवाना, लाड़नी बेना सेना में सामिल होगी, बहाद उड़ा सब, कलेक्टर जड़ा देख ले, और चारिक मिर्देश हो गए लाड़नी बेना सेना के, हर गाओं में हमारे साथी बठें, उनके साहोग से ये संक्षन बनेगा, बहने भी आगे बढ़ेंगी, किसान भी आगे आएंगे लूटने वाला जाएगा, कमाने वाला खाएगा, नया जमाना आएगा, ये नया जमाना आएगा, लेकन एक तरफ, एक तरफ वो लोगें, वो अभी फिलल चा रहें, माप कर देंगे, इतना दे देंगे, पहले तो दिया नहीं, अब उनका भरुसा करोगे का, अरे दरवालों उनको भरुसा करोगे का, कमलना जी कहांगे, अब फिर पत्याने आ रहें, ये दे देंगे, ये दे देंगे, देखो मेरे बेनों और भाईो, हम जो कहते हैं वो करते हैं, मैंने का हजार दूँगा तो हजार दिये, मैंने का किसानों को चार हजार दूँगा तो चार हजार दिये, आप करों छहाजार, तो छहाजार दूगा, बोलो मामा पर विश्वास है, अरो सब को विश्वास है, तो एक फैस्टा और करके अपनी बात खतम करूगा, किसान परिवारों से, मेरी बेहनों के फोन आ रहे हैं मेरे पास, कि मामा टेक्टर कोई चार पई टोडिये, तरके का साथ दोडी, जार पईया वाली बेहने कट गई थी, कि चार पईया बाहन हुए, तोने नहीं मिलेगा, आज ये तैकर रहें, कि तैक्तर, चार पईया बाहन में नहीं आएगा, तैक्तर वाले परिवार में भी हार, हर, माह, अम्में बडे आदर के साथ भारत सरकार के रक्षा मंतरी यह राखी लख लेता हूं जल्दी देदा कि तीज़ा मेरी बहनों अम्में प्राणता करता हूं हमारे आज के मुख्याति थी भारत के रक्षा मंतरी हमारे बड़े भाई मार्ग दर्सक् आदनी स्रिमान राइनाज सिंग जी से दोना हाद उपर उठा के ताली बजा के स्वागत कीजिए आयमानी भाई साव जनता जनार्दन को संबोधित कीजिए